नान के निकट वानी गाओ की पास के खेतों में अधिकांश किसान अपनी फसलों को जंगली जानवरों से होने वाले नुकसान से बचाने के लिए खेतों में तार की बाड लगा कर अपनी फसल की रक्षा करें हैं इन फसलों को बचाने के लिए किसान खेत के चारो और तारो की बाड लगाते हैं और उसमें बिचली प्रवाहित होने देते हैं जबकि कोई बैटरी शौक करण छोड़ता है इसे बीच शनिवार के दोपहर वानी में एक किसान के दो पैलो को बिचली का करण लगने से बैलो की मौके पर ही मौत हो गई मिली जानकारी के अनुसार दिलिव कौतिक खोड़ी का वानी शिवरा में तीन इकड़ खेत हैं पिछले चाग दिनों से लगातार हो रही बारिश की कारण किसान जनिवार को अपने मविश्यों को चारा किलाने के लिए खेत में ले गया था जब वह वापिस आ रहे थी तब सदानन जैसवाल के खेत में लगे धुए से जिस दम्यान वह गुजरे तब मविश्यों ने धुए के पास ताह को चुआ इससे पहले की वे कुछ जानते दोनों बैल ताह के पास सर पड़ तोड़े गटना किसान दिलिव के सावन ही दमपती बैलों की जोड़ी को बचाने जा रहे थी लेकिन वो इस में विफर रहे और दोनों बैलों की मौकी पर ही मौत ग .. किसान तेली प्रारिनन बचे भी मलिशियों की तराश में कए लेकिन गाय और बच्षा देड़ रात खायल और डरी हुई अवस्ता में घर पर पहुँचा गटना शांग करीब चार बजे बिवापुर थाने में हुई पलिस ने मौकी पर पंच नामा कर मामली की चार्ज गी है कि अधर्य एक ग्लाट जमता होता था और शाक कर दो शांग रीकिन पर ब्लड चे दिस्ता था कुछण बईला घसर ले नंतर यह तो शाक लागले नंतर लाइन चा शाक होता है यह को ड़ा है सदेन सवाल 21 तो कि ठींश मेंगर सदेन रस्तेंदायों हुआ black ने थुना लोगा है क्यों में शेथ हमाई निलौ अन्ट को भीन है तो अब बैक फिस्ट फीकर हो frequी नामिदाग सदेना से नन्ट पलिधा नामिट दोसेना Thanks कर्णतं मनत तुमिये करन्त लावता ना गेलो तुमिये करणट लावता यह दस्वाल तो इलेक्ट्रिक लेते वह आधा तर्ट अुब नचैने मीफाईल तो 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 में सेंद्यश के लिए भिवापुर से राम वागमारी की रिपोड